दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का डीआर एजुकेशन के इस यूट्यूब चैनल पर। देखिए दोस्तों, अगर आप किसी भी driverbharti परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए एक इम्पोर्टेंट टॉपिक जो काफ़ी कैंडिडेट्स ने मेरे पास मैसेज करके भी पूछा है, कमेंट्स भी आप लोगों के आते हैं कि सर एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट कहाँ से बनवाएं, क्योंकि मोस्ट ऑफ जो ड्राइवर की पोस्ट निकलती हैं उनमें कई बार तो क्या होता है कि आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन के अंदर ही लिखा रहता है कि आपका एक्सपीरियंस जो है वो दो साल, तीन साल, पाँच साल का होना चाहिए। और जब आप ट्रेड टेस्ट देने जाते हैं या फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपका होता है यानी डॉक्यूमेंटेशन, तो उस टाइम पे एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आपसे मांगा जाता है। तो वो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट का फॉर्मेट मैं आप सभी को इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ कि किस तरीके से आप अपना एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट का फॉर्मेट तैयार करवा सकते हैं, ठीक है, ए फोर साइज़ पे प्रिंट करवा सकते हैं या फिर हाथ से भी लिख सकते हैं। तो वो सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में क्लियर आउट करने वाला हूँ। हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस के अंदर मैं आपको यहाँ पे जो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है उसका फॉर्मेट दिखाने वाला हूँ, ठीक है। और आपको ये वीडियो कैसी लगती है आप कमेंट सेक्शन में लिख करके ज़रूर बताना। और driverbharti की अगर आप तैयारी कर रहे हैं किसी भी driverbharti की, तो आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को भी ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसी प्रकार की जो इन्फॉर्मेटिव और इम्पोर्टेंट वीडियोज हैं वो आगे भी आपको इस चैनल पर मिलती रहेंगी। तो देखिए, ये जो फॉर्मेट मैंने ओपन कर रखा है, हालांकि इस फॉर्मेट की जो पीडीएफ फाइल है हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज में, वो मैं Telegram Channel पे आप सभी के साथ पहले ही शेयर कर चुका हूँ। अगर आपको डाउनलोड करने हैं ये तो Telegram Channel पे जा कर के डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram Channel का लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप Telegram Channel पे जा कर के, अ, मतलब टेलीग्राम पे जा कर के सर्च भी कर सकते हैं, DR Education Official आपको चैनल मिल जाएगा। देखिए, यहाँ पे सबसे पहले तो मैंने दे रखा है कि एबीसी प्राइवेट कंपनी, यानी कोई भी आपकी प्राइवेट कंपनी हो या फिर एबीसी ट्रांसपोर्ट कंपनी हो। एबीसी का मतलब ये है कि मैं कोई भी डॉट डॉट खालिस्तान कोई भी कंपनी का नाम है, उस तरीके से आप इसमें, यानी जो मैंने बना रखा है ना बॉक्स सा, इस पे अपनी कंपनी का नाम लिखवा सकते हैं जब आप प्रिंट आउट करवाना चाहें उस टाइम पे, ठीक है। या फिर कोई पेट्रोल पंप है तो उस पेट्रोल पंप का नाम, और इसके अलावा कोई प्राइवेट स्कूल है, ठीक है, जिससे आप एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट बनवाना चाहें तो उसका नाम, या फिर एबीसी ड्राइविंग स्कूल, कोई भी ड्राइविंग स्कूल होता है तो उसका नाम आप यहाँ से लिख सकते हैं, और नाम के साथ में एड्रेस भी ज़रूर लिखें, ठीक है ना। जो स्कूल का, पेट्रोल पंप का, कोई प्राइवेट कंपनी का, ट्रांसपोर्ट कंपनी का, ठीक है, या फिर किसी ड्राइविंग स्कूल का एड्रेस ज़रूर लिखें। उसके बाद नीचे देखिए यहाँ पे लिख रखा है रजिस्ट्रेशन नंबर या फिर प्रॉपर्टी नंबर, प्रॉपर्टी नेम या नंबर जो आप हैं वो यहाँ पे लिखवाएंगे। इसके साथ में जिस टाइम पे या जिस डेट पे आप ये एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट बनवा रहे हैं।
उस दिन की डेट आपको यहाँ पे लिख देनी है या लिखवानी है टाइप करवा करके, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे इस तरीके का फॉर्मेट लिखवाना है, it is certified that mister यानी आपका नाम, उसके बाद सन ऑफ श्री यानी आपके फादर का नाम, रेजिडेंस ऑफ यानी आपका शहर, विलेज, जो भी रेजिडेंस है वो यहाँ पे लिखना है, तहसील, डिस्ट्रिक्ट, स्टेट और पिन कोड आपका, यानी फुल एड्रेस यहाँ पे आपको टाइप करवाना है, ठीक है। इसमें आप करेक्शन भी करवा सकते हैं, भाई आप विलेज के नहीं है, किसी भी तरीके से किसी मोहल्ले का होम नंबर लिखवाना, हाउस नंबर लिखवाना, कोई भी वार्ड नंबर वगैरह, वो आप यहाँ पे करेक्शन करवा सकते हैं। उसके बाद लिखना है पिन कोड के बाद work as a driver on my, यहाँ पे जो स्पेस दे रखा है फ्रॉम से पहले उस पर आपको लिखवाना है जो आपने गाड़ी चलाई है। एल एम वी व्हीकल चलाया है तो L M V, heavy motor vehicle चलाया है तो बस, ट्रक, जो भी आपने चलाया है वो यहाँ पे लिखवाना है कि किस तरीके का व्हीकल आपने चलाया है। फिर यहाँ पे फ्रॉम के बाद जो डेट यानी किस दिनांक पे आपने ज्वाइन किया था वहाँ से और कब आपने वहाँ से रिज़ाइन दिया है, छोड़ा है, तो फ्रॉम टू मतलब जो डेट आपने फाइनली यानी जब तक आपने वहाँ पे काम किया है, तो फ्रॉम जब आपने स्टार्ट किया और उसके बाद टू के बाद जो डेट जो आपने छोड़ी है नौकरी, तो वो डेट आपने लिखनी है। यानी दो ऐसी दिनांक लिखनी है जिसके बीच का डिस्टेंस जो एक्सपीरियंस मांग रखा है किसी भी पद के लिए तीन साल का, पाँच साल का, वो उस दोनों दिनांक के बीच में टाइम पीरियड पूरा होना चाहिए, चाहे वो तीन साल हो, दो साल हो, पाँच साल हो, अपने जो भी नोटिफिकेशन में जिस तरीके से दे रखा है एक्सपीरियंस, तो उस हिसाब से अपना एक्सपीरियंस उस डेट के बीच का बनवा सकते हैं जिसमें एक्सपीरियंस कब कम कम का मांग रखा है। जैसे मान लो किसी भर्ती में तीन साल का एक्सपीरियंस मांग रखा है और आपने Experience Certificate बनवा लिया पाँच साल का एक्सपीरियंस का, तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, वो फिर तीन साल में भी इंक्लूड हो जाएगा, ठीक है। हालांकि किसी जैसे पद के लिए पाँच साल का एक्सपीरियंस मांग रखा है तो उसमें तीन साल का फिर नहीं चलेगा, आपको फिर पाँच साल का एक्सपीरियंस बनवाना पड़ेगा। एक चीज़ आप और ध्यान रखेंगे कि जो भी एक्सपीरियंस मांग रखा है तीन साल का, पाँच साल का, तो उतना पुराना आपका लाइसेंस भी बना होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपका लाइसेंस तो दो साल बने हुए हैं और आप एक्सपीरियंस बनवा ले तीन साल का, तो फिर कंपनी वाला भी फंसेगा और आप भी फंसेंगे। ऐसे फिर फ्रॉड या फर्जी केस में आप फंस सकते हैं, ठीक है ना। उसके बाद देखिए यहाँ पे लिख रखा है दिनांक के बाद यानी जो डेट है उसके बाद हिज ड्राइविंग लाइसेंस नंबर, आपका जो ड्राइविंग लाइसेंस है उसका नंबर यहाँ पे फिल करना है और उसके बाद आगे की लाइन लिखवानी है। उसके बाद लिखना है he gets a consolidate salary of rupees per month, जो भी आपकी सैलरी थी उस डिपार्टमेंट में, उस कंपनी में, जिस भी तरीके से आप पर मंथ जो सैलरी आपकी थी वो यहाँ पे आप लिखवा सकते हैं।
उसके बाद he bears a good moral character and I wish him success in his life. इस तरीके का फॉर्मेट आप प्रिपेयर करवा सकते हैं। उसके नीचे यहाँ पे कंपनी या प्रॉपर्टी का नाम, सिग्नेचर और यहाँ पे आपको स्टैम्प जरूर लगवानी है। स्टैम्प पे सिग्नेचर भी आपको जरूर करवाने हैं। ये फिर एक तरीके से वैलिडेट रहेगा, आपका Experience Certificate बिल्कुल अच्छे तरीके से बनके प्रिपेयर हो जाएगा। इस तरीके से मैं आपको एक हिंदी का फॉर्मेट भी दिखा देता हूँ कि हिंदी अगर आपको यूज़ करवानी है अपने फॉर्मेट के अंदर तो उसमें किस तरीके का फॉर्मेट आप प्रिपेयर करवा सकते हैं। अब देखिए ये दोस्तों है हिंदी का परफॉर्मा, यानी अगर आप पूरे फॉर्मेट को हिंदी लैंग्वेज में रखना चाहें तो आप यहाँ पे जो ब्लू कलर का बॉक्स है जिसमें प्राइवेट कंपनी या किसी transport company, petrol pump, private school या फिर कोई ड्राइविंग स्कूल है, उसका नाम आपको यहाँ पे हिंदी में ही लिखवाना है। नाम के साथ में एड्रेस भी होना चाहिए, यानी जिस फर्म का आप नाम लिखवा रहे हैं वो फर्म कहाँ की है वो एड्रेस आपको यहाँ पे जरूर लिखवाना है, ठीक है ना। प्योर हिंदी में होना चाहिए, यानी अगर आप किसी परफॉर्मे में हिंदी लिखवाना चाहें, शुरू में ही हेडिंग हिंदी दे देते हैं तो पूरा परफॉर्मा ही फिर आप हिंदी में ही यूज़ करें तो बेटर रहेगा। उसके बाद यहाँ पे रजिस्ट्रेशन संख्या, प्रॉपर्टी संख्या, फिर दिनांक आपको लिखवानी है, ठीक है ना। इस तरीके का फॉर्मेट आप प्रिपेयर करवाना, टाइप भी करवा सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे अनुभव प्रमाण पत्र, उसके बाद लिखवाना है यह प्रमाणित किया जाता है कि श्री, श्री का मतलब आपका नाम, उसके बाद सुपुत्र श्री यानी आपके फादर का नाम, निवासी यानी आपका फुल एड्रेस आपको यहाँ पे लिखवाना है। इसने मेरे यानी वाहन का नाम आपको लिखना है कि कौन सा वाहन आपने वहाँ पे चलाया था, ठीक है ना। तो कौन सा बस ट्रक जो भी चलाई है, L M B, H M B, जो भी गाड़ी यहाँ पे चलाई है, उसने इतनी दिनांक से लेकर के इतनी दिनांक तक ड्राइवर के रूप में यहाँ पे कार्य किया है। उसका ड्राइविंग लाइसेंस नंबर ये है और उसे प्रति माह इतने रुपए यानी जो सैलरी है वो मिलती थी। और उसके बाद यहाँ पे वह एक अच्छा नैतिक चरित्र धारण करता है और मैं उसके जीवन में सफलता की कामना करता हूँ, ठीक है। ये लिखवा करके यहाँ पे कंपनी या प्रॉपर्टी का नाम और हस्ताक्षर यानी सिग्नेचर और मोहर वहाँ पे आपको लगवा लेनी है। ऐसा एक फॉर्मेट आपका आप जब बनवा लेंगे तो बिल्कुल वैलिडेट रहेगा, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी किसी प्रकार की। लेकिन मैंने आपको बताया ना कि जो आपकी दिनांक जब से आपने शुरू की थी नौकरी वहाँ पे और कब तक आपने नौकरी करी है, उसके बीच का जो गैप है, ठीक है ना, वो दिनांक के बीच का गैप आप एक बार ये देख लें कि दो साल तीन साल जो मांगा है एक्सपीरियंस जिस भी प्रकार का, वो पूरा करता है नहीं करता है। और एक चीज़ और आपको ध्यान रखनी है जो मैंने आपको बताया ड्राइविंग लाइसेंस के बारे में, ऐसा मत कर लेना आपका लाइसेंस एक साल पुराना ही है और आप लाइसेंस के ऊपर, उसी लाइसेंस के ऊपर Experience Certificate पाँच साल का बनवा लें, फिर दिक्कत आ जाएगी। ऐसा नहीं होता है, जितना लाइसेंस आपका पुराना होगा जितने भी साल, ठीक है, उस हिसाब से ही आपका Experience Certificate बनेगा, ठीक है। इन चीज़ों का आपको ज़रूर ध्यान रखना है। चलो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी और फॉर्मेट जो मैंने बनाया है वो फॉर्मेट भी आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो, आपके लिए हेल्पफुल रही हो, तो वीडियो को जरूर से जरूर लाइक करना, अपने सभी दोस्तों से शेयर करना। और अगर आप driverbharti की किसी भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो DR Education Official mobile application को डाउनलोड करना बिल्कुल भी मत भूलना।